हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं? स्वागत है आपका मेरे channel में। और आज मैं आपको ये बैग बना के दिखाऊंगी जो आप देख पा रहे हैं। ये मैंने एक छोटे से पीस से बनाया है। इसे आप फोल्ड करके इस तरह क्लच भी बना सकते हैं। ये आपको कैरी करने में बहुत आसान होगा। और ये मेरे पास एक टुकड़ा पड़ा हुआ था जिससे मैंने टोकरी बनाई थी, उसी का बचा हुआ। तो इसका कोई ज़्यादा मेजरमेंट भी नहीं है और मैं आपको बना के दिखाती हूँ। जो मेरे पास चीज़ें हैं बस उन्हीं से। इसके लिए भी मैंने कुछ नहीं ख़रीदा है बाहर से। तो ये एक पीस है मेरे पास, देखो ये मैंने डबल फोल्ड कर रखा है और यही टुकड़ा है, इसका कोई और कपड़ा मेरे पास नहीं है। तो इसी से मैं बनाऊंगी और आपको दिखाऊंगी कि कैसे आप छोटे से टुकड़े का भी आप यूज करके एक बैग बना सकते हैं। और ये काफ़ी मोटा है तो इसलिए मैंने इसमें अस्तर भी नहीं लगाया है। अभी मैं इसको नाप के दिखाती हूँ आपको कि ये कितना है। और ये एक चैन है मेरे पास, ये मेरे बेटे का बैग फट गया था स्कूल का काफ़ी साल पहले, ये चार पाँच साल से मेरे पास है, तो उसकी मैंने निकाल ली है। ये मैं चैन भी ख़रीद के नहीं लाई हूँ। तो अभी मैं आपको मेजर करके दिखाती हूँ इसका। इस तरह इसकी ऊंचाई या लंबाई जो भी आप कह लो, ये है सत्रह इंच, सत्रह इंच है। और अब मैं कपड़े की चौड़ाई नहीं देखूंगी, चैन की देखूंगी, क्योंकि मेरे पास जितनी चैन है उतना ही बड़ा मैं बनाऊंगी। तो ये चैन की लंबाई इसकी है बाईस इंच। तो बस मैं इतना ही कपड़ा इसमें से निकाल लूँगी जितना मेरे पास चैन है, क्योंकि बड़ी चैन होती तो मैं पूरे में लगा देती, लेकिन अब चैन छोटी है तो इसलिए मैं कपड़ा थोड़ा सा इसमें से कट कर लूँगी और उस कपड़े से मैं इसमें स्टेप लगा दूँगी, जो तनी होती है ना, मतलब हैंडल एक तरह से वो। तो बाईस इंच का निशान मैंने ऊपर लगा लिया और बाईस इंच का ही मैं निशान इसमें नीचे लगा दूँगी यहाँ पे। और जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको कट कर दूँगी। ये मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी है सीधी और इस कपड़े को मैं इससे कट कर दूँगी, तो जिससे ये बिल्कुल सीधा हो जाएगा। अब ये इसकी चौड़ाई इतनी है जितनी चैन की चौड़ाई है। अब हम इस पर चैन लगा लेंगे सबसे पहले। और ये बनाना बहुत आसान है, बिल्कुल पाँच से दस मिनट में आपका ये बन के तैयार हो जाएगा। देखो अब हम चैन रखेंगे और ऐसे अंदर को फोल्ड करते हुए इस पर ये स्टिच कर देंगे कपड़ा इधर से और इधर से भी। उसके बाद हम देखेंगे इसमें क्या होता है। तो चलिए सिलाई लगा लेते हैं। देखो मैंने चैन को इस तरह सीधा कपड़ा रखा है और चैन को उसके ऊपर उल्टा करके रख लिया है। तब हम इसको पलटेंगे तो ये जो सिलाई वाला कपड़ा अंदर आ जाएगा और उसको हम अनफोल्ड करके मतलब फिर एक बार सिलाई लगा देंगे, जिससे चैन थोड़ी पक्की हो जाएगी।
तो इस तरह करते हुए आप इस पर सिलाई लगा लें पूरे पे। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि फिनिशिंग वाली सिलाई भी कैसे लगाते हैं। देखो ये इस तरह हो गया ना, ये कपड़ा अंदर दब जाएगा इस तरह। यहाँ पे आप इस पर सिलाई लगा दें, देखो इस तरह। तो इसे ऊपर से बिल्कुल फिनिश हो जाएगा और देखने में भी सुंदर लगेगा और मजबूती भी आ जाएगी। तो देखो ये ठीक है। अब सेकंड साइड मतलब दूसरी साइड भी हम इसे ऐसे ही सिल लेंगे। पहले ऐसे सिलाई लगा लेंगे और फिर उसके बाद इसको बाहर की तरफ से फिनिश करते हुए अच्छे से सिलाई लगाएंगे। तो पहले ऐसे लगा लेते हैं। और मैं बाई स्टेप दिखा रही हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको, क्योंकि पिछली वीडियो में बता रहे थे कि कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो इसमें आप देख सकते हैं। और कोई इतना ज़्यादा भारी काम नहीं है, ये बिल्कुल आसानी से हो जाता है। अब मैं जो भी बनाती हूँ बिल्कुल सीधा सीधा बनाऊँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा <laughs> मैं भी एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत कर लेती हूँ, ऐसा नहीं है। तो देखो ये इसमें चैन लग गई है। चैन लगने के बाद हमें इसका देखना है कि हमें इसमें अब यहाँ हम बीच में एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। देखो इस तरह जो हमने बीच के सेक्शन में वो लाइन ड्रॉ करी है ना, तो और चैन ऐसे मिला लेंगे आपस में, तो दोनों तरफ बराबर बराबर कपड़ा हो जाएगा। ऐसे ही इधर भी मिला लेंगे। देखो ये जहाँ निशान लगाया था और चैन लगी, तो इक्वल इक्वल कपड़ा दोनों तरफ हो गया है। अभी हमें क्या करना है, देखो जैसे चैन है, चैन के इधर और दो, और मैं ये अंदाजे से ही लगा देती हूँ। देखो दो इंच का मैंने मार्क लगाया और ये दो इंच ही निकलेगा, आइडिया से मैं लगा देती हूँ, <laughs> नापना मुझे कम ही पड़ता है। और देखो इस तरह हम पकड़ेंगे ऊपर वाला कपड़ा और अंदर को प्लेट भर दी, इसी के सेम प्लेट एक और भर दी, ठीक है। और ये हमने इसमें थर्ड प्लेट भी भर दी, तो हमारी ये टोटल चार प्लेट भरी जाएंगी इसमें, ठीक है, चार। ऐसे ही हम दूसरी साइड भी भरेंगे।
अब हम दूसरी साइड से भी इसको ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे जैसे हमने उधर से फोल्ड कराया है। इसमें ये जो हमने निशान लगाया था दो इंच का, उसके अकॉर्डिंग इसमें चुन्नट डाल लेंगे। एक, दो पड़ गई हैं और ये तीसरी और नीचे एक और पड़ गया, तो चार चुन्नट इधर आ जाएंगी, एक, दो, तीन और एक ये चार, और चार ही परली साइड आ गए हैं। अच्छे से इक्वल कर लेंगे सेट करते हुए, क्योंकि एक बार में कपड़ा सेट नहीं होता है। और आपके पास अगर पिन है तो आप पिन भी लगा सकते हैं। जो पिन आती है ना वो सिलाई वाली या सेफ्टी पिन, जिससे ये इधर उधर ना भागे। और एक सिलाई हम इस पर यहाँ लगाएंगे और एक सिलाई हम इस पर यहाँ लगाएंगे, ऐसे ही चुन्नटों के साथ ही जैसे हमने फोल्ड कर रखी है इसी तरह। और इधर ये एक छोटा टुकड़ा काट लूँगी मैं इसके नाप का ही,
और दोनों तरफ से फोल्ड करते हुए इसको देखो इस तरह काट लिया और इधर सिलाई का इधर मोड़ देंगे और फिर उधर की साइड भी हम इसको मोड़ देंगे। तो ये जो हमारा मतलब स्टिच है ये कवर हो जाएगा इससे। पहले हम सिलाई लगा लेते हैं इस पर चारों पे। देखो देख रहे हैं आप किस तरह मैंने इधर भी चारों चुन्नटों पे एक साथ और इधर भी ये पूरा डबल सिलाई लगा देंगे जिससे थोड़ा मजबूत हो जाए। और ये मैंने सिलाई इस पर लगा दी है। अब हम इस पर सेकंड साइड भी सिलाई लगाएंगे जिससे ये चुन्नटें इधर उधर ना भागे। पहले इनको सेट कर देते हैं क्योंकि मैंने पिन वगैरह कुछ नहीं लगाया है इसमें। अब मैंने आपको बताया मैं ऐसे ही अंदाजे से ही कर लेती हूँ चीज़ों को। देखो एक कपड़े को फोल्ड करते हुए इस तरह इस पर सिल लेंगे। और कपड़े को आप चाहे तो ऐसे अंदर की साइड मोड़ के तब सिल लें, पलटेंगे तो ये फिर इधर से बंद हो जाएगा एक तरह से। अभी देखना तो ये देखो इस तरह ये फोल्ड हो गया। अब इधर फोल्ड करेंगे और इसे जितना भी एक्स्ट्रा है इसे सारे को अंदर मोड़ देंगे, ऐसे सिलाई लगा देंगे। तो हमारा जो स्टिच है ना ये ये सब इसमें कवर हो जाएगा और ये देखने में ठीक लगेगा, बिखरा बिखरा सा नहीं लगेगा और ना ही धागे निकलेंगे। तो इससे कवर कर दें इसको अच्छे से, कवर हो गया। और दूसरी तरफ हम भी इस तरह नहीं करेंगे, थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से करेंगे एक तरह से, क्योंकि हमें इसको क्लच का रूप भी देना है कि जब हम इसको फोल्ड करें तो ये क्लच का रूप आए। तो मेरे पास ये एक पट्टी है, ये मैंने डबल ले ली है इसके नाप की, जितना हमारा ये बैग है लगभग चार इंच है ये, तो चार इंच की मैंने डबल पट्टी ले ली है। देखो इस तरह अब इसको फोल्ड कर लेंगे ऐसे, हल्की सी गोलाई दे देंगे इसको और एक कट लगा लेंगे इसमें गोलाई में, एक कॉर्नर से निकाल देंगे इसका। तो ये इस तरह का हो गया। देखो उल्टा करेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे ऐसे गोलाई में। एक मैंने सिलाई लगा दी इसमें गोलाई में और ये ऐसे रखते हुए और एक साइड तो इसकी उठा लेंगे और एक साइड इस पर इस तरह सिलाई लगाएंगे इधर से। ये इस तरह इस पर सिलाई लगाते हुए कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई लग गई है इस पर। अब इसे निकाल लेंगे और पलटते हुए इसको इस तरह देखो ये इसे इसमें अंदर करके और इसे बाहर से फोल्ड कर देंगे हम। एक साइड तो हमने उधर सिलाई लगाई थी और उस स्टिच को इसके अंदर करते हुए हल्का सा अंदर को मोड़ के और हम इस पर सिलाई लगा देंगे। एक बार और लगा देंगे जिससे थोड़ा पक्का हो जाए, इस पर फिनिशिंग सी आ जाएगी। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा हुआ है। देखो अब हमें इस पर लगानी है स्टेप। तो ऐसा हम इसको डबल करेंगे और ऐसे इस पर निशान लगा लेंगे जितने। और मैंने ये ऐसा अंदाजे से ही लगा लिया, आप चाहे तो नाप सकते हैं, चार इंच समथिंग इस तरह आप। अब मैं स्टेप बना लेती हूँ। और ये जो मैं स्टेप बना रही हूँ, बस ये मेरे पास यही कपड़ा है और इसमें से कोई कपड़ा नहीं बचा है। जो साइड में से कपड़ा निकला था उसी से मैंने दोनों तरफ इसमें ये इसकी स्टिच कवर कर दिया और ये स्टेप के लिए बचा है। इस कपड़े का एक एक बिल्कुल एक एक कत्तर यूज हो गई है, कुछ नहीं बचा है। तो इसलिए इसी तरह करें कि आपके घर में जो भी बेकार कपड़ा पड़ा हो उसका आप बिल्कुल परफेक्ट यूज कर लें, चीज़ भी बन जाए और कुछ भी बेकार ना जाए। तो इस तरह मैं इसको पकड़ते हुए इस पर स्टेप भी लगा दूँगी। और ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं, कोई ऐसा नहीं है कि भाई इसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा सिलाई आने की ज़रूरत है, नहीं, बस आप आराम से बना सकते हो, इसमें कोई तोड़ मोड़ झंझट नहीं है। और इस तरह के बहुत सारे बैग बन जाते हैं जो बिल्कुल एक सिलाई से बन जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि भाई आपको बैग बनाने के लिए भी सिलाई आना ज़रूरी है। बस करने की चाह होनी चाहिए मन में कि हमें ये काम करना है, तो वो काम सब खुद ब खुद होते चले जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। और आप लोग मेरी वीडियोज़ को बहुत प्यार दे रहे हैं, उसके लिए सबका बहुत बहुत धन्यवाद। ये सेकंड स्टेप भी मैंने लगा लिया, देखो इसमें। ये मेरा बैग बन के है तैयार बिल्कुल। और अभी मैं इसमें लगाऊंगी दो स्टिच बटन, एक तो यहाँ पे और एक मैं ये लगाऊंगी यहाँ पे इसमें, ठीक है। तो ये स्टिच बटन मैंने लिया है, देखो, तो एक तो मैं यहाँ पे लगा दूंगी इस तरह। और जब हम इसकी तह बनाएंगे ना, तो तह बना के जहाँ ये सेट बैठेगा वहाँ पे हमें दूसरा लगाना है। अभी आप देखना कि दूसरा कहाँ पे लगाया है मैंने, तो ये देखो अभी मैं आपको इसको फोल्ड करके दिखाऊंगी। पहले इसमें कपड़े रख के दिखाती हूँ कि मैं इतने छोटे से बैग में क्या रख सकते हैं। देखो एक जोड़ी कपड़े आ गए हैं, आपको मैं रख के भी दिखा रही हूँ प्रैक्टिकल करके कि ऐसा नहीं है कि भाई बस ऐसे ही बना लिया। और ये दो जोड़ी आ गए हैं, बल्कि तीन टॉप हैं, एक जोड़ी और आ गए हैं, एक दो जीन्स आ गई हैं, चार पांच टॉप आ गए हैं। और ये देखो बड़े वाला तौलिया भी आ गया है एक। तो अगर आपको दो दिन के लिए कहीं जाना है तो आप इस बैग में अपना सामान बहुत आराम से कैरी कर सकते हैं। और अगर आपको बहुत मजबूती चाहिए तो इसमें आप अस्तर भी लगा सकते हैं। ये काफ़ी मोटा कपड़ा था तो मैंने तो अस्तर नहीं लगाया। और देखो कितना प्यारा सा लग रहा है। इसका ये जो <laughs> ढक्कन सा लटक रहा है, इसका भी आपको यूज बताती हूँ मैं। जब आपका इसको काम नहीं है तो आप इसको ऐसा बंद करें और ये ऐसा सेट करें, ऐसा फोल्ड करें, ऐसा फोल्ड करें और ऐसे। देखो, ये ये स्टिच मैंने यहाँ लगाया इस तरह फोल्ड करके। ये यहाँ पे टिच बटन लगाया है। अब इसको इस तरह बंद कर दें और क्लच की तरह भी यूज करें। और जब आपको कुछ इसमें सामान रखना है तो इसको खोल लो, ये आपका बैग बन के तैयार है। तो आप इसमें बैग की तरह सामान रख लें, कुछ भी सब्जी ले आएँ या कुछ बाज़ार लेके जाएं, कुछ भी आप रख सकती हैं। और काम नहीं है तो आप इसको फोल्ड करके रख सकती हैं। इस तरह क्लच की तरह आप इसको यूज करें। बताओ।
तो जी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और मिलती हूँ फिर अपनी किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत शुक्रिया और मेरी तरफ से सभी को नमस्ते और बाय बाय।